हाय फ्रेंड्स, आज भी हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे से kitchen tips, other usefulltips friends, जो कि हमेशा की तरह बहुत ही अच्छी होंगी। और अगर आप इन टिप्स को यूज़ करते हैं तो आपके समय के साथ साथ पैसों की भी बचत होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के देख लेते हैं कौन सी अपनी पहली टिप्स। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे फर्स्ट और बहुत ही यूज़फुल टिप्स है लहसुन को लेकर के। देखिए, बहुत बार क्या होता है, हमें लहसुन छीलने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। अच्छा, ये प्रॉब्लम तब ज़्यादा बढ़ जाती है जब हमें क्वांटिटी ज़्यादा छीलनी हो लहसुन की, यानी कि ज़्यादा अमाउंट में जब हमको लहसुन छीलना होता है तो फिर हमें दिक्कत आ जाती है कि ये छिलके जो है हटाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इसके लिए एक बहुत अच्छा सा तरीका आपके साथ शेयर करेंगे फ्रेंड्स हम, जिसका अगर आप यूज़ करते हैं तो इस तरीके से आप ढेर सारे लहसुन को बिना छीले ही इसके छिलके को अलग कर सकते हैं, यानी कि बिना हाथ लगाए आराम से इसके छिलके को अलग कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं चलिए बताते हैं। यहाँ पे हमने लहसुन को, ये जो अदरक कूटने वाला होता है इसमें हमने डाला है और इसको अच्छे से कूटा है। इसको हमने छिलके के साथ ही डाला है, छिलका अलग नहीं किया है। छिलके के साथ ही इसको बढ़िया से कूट लेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा फ्रेंड्स, कूटने की वजह से ये जो छिलका होता है लहसुन का वो अपने आप ही अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकिए, देख सकते हैं। अच्छा, इसको ज़्यादा बारीक नहीं करना है, अगर आप चाहें तो ज़्यादा बारीक भी कर सकते हैं और वरना आप चाहें तो थोड़ा मोटा-मोटा भी रखेंगे तो चलेगा। तो यहाँ पे आप देखिए लहसुन को हमने अच्छे से कूट लिया है। ये फ्रेंड्स बहुत ही यूज़फुल टिप्स है। अगर आपको ज़्यादा लहसुन छीलना हो और अगर आपके पास टाइम नहीं हो तो इस तरीके से आप फटाफट से ढेर सारे लहसुन को छील करके तैयार कर सकते हैं। और उसके बाद से देखिए हमने क्या किया है, हमने यहाँ पे पानी लिया है कटोरे में और फिर सारे लहसुन को हम इसमें डाल देंगे। अच्छा, पानी में क्यों डालना है? पानी में इसलिए डालना है कि हमने जो लहसुन को कूटा है, कूटने की वजह से जो छिलका इसका अलग हुआ है वो सारा का सारा छिलका ऊपर पानी में तैर के आ जाएगा। तो ये देखिए जितना भी छिलका है वो सब ऊपर तैर रहा है और जो लहसुन था वो नीचे बैठ गया है। तो देखिए कितना आसान है इस तरीके से लहसुन से छिलके को अलग करना। तो ये टिप्स पर्सनली हमें बहुत पसंद है फ्रेंड्स, आप लोग भी एक बार ज़रूर आजमा करके देखिएगा, ये बहुत अच्छे अच्छे टिप्स हैं। अच्छा, ये मत सोचिएगा कि अब हमने पानी में डाल दिया लहसुन को तो इसका जो फ्लेवर है, इसका जो टेस्ट है वो कम हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप सिर्फ एक बार इसको ट्राई करके देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने इसके सारे छिलकों को अलग कर लिया और कहीं एक आध अगर लहसुन में छिलका है तो उसको हम हाथों से हटा लेंगे, उतना तो हम कर ही सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से इसको पूरा अलग कर लेंगे। ये बहुत ही ढीला हो जाता है छिलका, यानी कि कूटने की वजह से ना बहुत ज़्यादा ढीले हो जाते हैं, तो ये आराम से निकल जाते हैं। थोड़ा सा आप रब कर देंगे ना हाथ से तो सारे लहसुन एकदम क्लीन हो जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स ये टिप्स भी आपको अच्छी लगी होगी। और देखिए यहाँ पे बस एक दो में बचा था छिलका तो हमने हाथों से हटा दिया है इस तरीके से। तो जब कभी ऐसा हो कि काम बहुत ज़्यादा हो, टाइम बहुत कम हो, तो लहसुन छीलने में टाइम वेस्ट मत कीजिएगा, इस टिप को यूज़ कर लीजिएगा, या इससे आपकी फटाफट से हेल्प हो जाएगी। अब बस इसको छान करके जो लहसुन है उसको हम अलग कर लेंगे।
तो लहसुन को छील के हमने अलग कर लिया फ्रेंड्स। अच्छा अब इसी से एक टिप्स और आती है। देखिए, बहुत बार क्या होता है, जब भी हम लहसुन को छीलते हैं या फिर प्याज को काटते हैं, जब भी ये लहसुन प्याज वाला काम होता है तो आपने देखा होगा कि हाथों से बहुत ज़्यादा स्मेल आने लगती है, जिसको हम कितना भी वॉश कर लें, जो लहसुन प्याज की स्मेल है ना, ये जल्दी जाती नहीं है, ये तो सभी को पता है। तो इसके लिए एक बहुत अच्छा सा तरीका आपके साथ शेयर कर रहे हैं फ्रेंड्स, इसको ज़रूर आजमाइएगा। देखिए क्या करना है, यहाँ पे हमने ये जो पलटा होता है ना, क्या बोलते हैं इसको, स्पैचुला या जो भी आप बोलते हैं, इससे जो स्टील वाला होता है, इससे इस तरीके से हाथों पे बढ़िया से इसको घिस लीजिएगा। इससे क्या होगा कि ये बहुत ही अच्छे से जो स्मेल होती है आपके हाथों की लहसुन प्याज की, वो स्मेल को ख़त्म कर देगा। स्टील का ही कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं, प्लेट, चम्मच, गिलास जो भी हो वो ले लीजिएगा, उससे हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे इससे इस तरीके से स्पैचुला से ही अच्छे से इसको रब कर लिया है, जिसकी वजह से क्या होगा, जितना भी हाथों में लहसुन हो, अदरक हो या फिर प्याज हो, इसकी जो स्मेल नहीं जाती है वो आराम से चली जाएगी। एक बार ट्राई करके देखिएगा, ये टिप्स आपको बहुत अच्छी लगेगी। अच्छा चलिए ऐसी बेहतरीन सी टिप्स एक और देख लीजिए बिना देरी किए। तो यहाँ पे क्या होता है फ्रेंड्स, जो हमारी ऑयल की बॉटल्स होती हैं, आप लोगों ने देखा होगा मैं इसको कितना भी साफ़ कर लें लेकिन ये चिपचिपा सा तो लगता ही है, ये जो है पूरा क्लीन अच्छे से नहीं हो पाता है। तो आज एक बहुत अच्छा सा तरीका आपके साथ शेयर कर रहे हैं, अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो जो चिपचिपापन है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। जो ये ऑयल की बॉटल को बार बार क्लीन करने वाली प्रॉब्लम थी वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। अच्छा ये नहीं है कि सिर्फ एक बार आप क्लीन कर लेंगे तो ये हमेशा ही क्लीन रहेगा, इसको हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर आजमाइएगा। इससे क्या होगा, ये बहुत अच्छे से ऐसे ही चमकती रहेगी बॉटल आपकी, जो है जो चिपचिपा चिपचिपाहट जो बहुत ज़्यादा हो जाती थी वो चीज़ नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है फ्रेंड्स, वाइट विनेगर लिया है। वाइट विनेगर आप ले लीजिएगा, मार्केट से ईजी वे में मिल जाता है और बहुत सारी चीज़ों में काम करता है। तो यहाँ पे वाइट विनेगर लिया था हमने उस और कॉटन की मदद से उसको अच्छे से साफ़ कर लिया और साफ़ करने के बाद से इसको थोड़ा सा धो लेंगे और फिर आप देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छे से बॉटल जो है चमक गई है। अच्छा इसी के साथ साथ अगर आपको ये लग रहा हो जैसे कि हमने घर की बॉटल में इस किस तरीके से ढक्कन को फिट किया है, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है फ्रेंड्स तो प्लीज़ एक बार जा कर के ज़रूर देखें, ये बहुत अच्छे से। देखिए बहुत बार क्या होता है, जब हम ऑयल डालने की कोशिश करते हैं, यानी कि जब हम ऑयल डालते हैं कढ़ाई में, तो आपने देखा होगा कई बार गलती से बहुत ज़्यादा ऑयल गिर जाता है, जिसकी वजह से बहुत ही प्रॉब्लम आती है। तो इस तरीके से तो हमने आपके साथ वीडियो शेयर की है फ्रेंड्स, जिसमें हमने बताया कि आप किस तरीके से ऐसा ढक्कन बना सकते हैं जिसकी वजह से तेल जो है कम वेस्ट होगा। तो उम्मीद करते हैं टिप्स अच्छी लगी होगी, आप उसे जा कर के ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ऐसी बेहतरीन सी टिप्स एक और देख लेते हैं फ्रेंड्स। और अगर उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। साथ ही साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, इससे उनको भी बहुत हेल्प मिल सकेगी।
अच्छा बहुत बार क्या होता है, देखिए, जब भी हम कुकर में कुछ भी बनाते हैं, चावल बनाएँ चाहे दाल बनाएँ, खास करके ये प्रॉब्लम चावल के साथ बहुत ज़्यादा आती है। देखिए, कभी हम चावल में सीटी लगाते हैं और गलती से एक सीटी भी अगर हमने फालतू लगा दी तो क्या होता है, चावल जो है ओवर कुक हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो अगर कभी ऐसा हो कि आप भूल गए हैं सीटी लगा के, आपको ये याद नहीं है कि कुकर में कितनी सीटियाँ लगी हैं, और अगर आप ओवर कुकिंग को रोकना चाहते हैं तो आप इस तरीके से कुकर को एक थाली में रखें और उसके बाद से ऊपर से इसमें पानी डालें। पानी जब आप डालेंगे तो इसके अंदर जो भी चीज़ होगी उसका जो ओवर कुक होना होगा वो रुक जाएगा, जिसकी वजह से आपके जो चावल हैं वो बिल्कुल ही खिले खिले बनेंगे फ्रेंड्स। तो इस पर ज़रूर से पानी डालें। अगर कभी भी आपको ऐसा लगता है कि आप सीटी काउंट करना भूल गए हैं और ज़्यादा लग गया है, ओवर कुक हो गया है अंदर का खाना, तो इस तरीके से आप उस पर पानी डालेंगे, कुकर पे सारा प्रेशर निकल जाएगा और ओवर कुकिंग रुक जाएगी। तो उम्मीद करते हैं टिप्स अच्छी लगी होगी। तो चलिए एक बेहतरीन से टिप्स और देख ली जाए। अच्छा बहुत बार क्या होता है, देखिए, छाते का यूज़ तो हमेशा होता नहीं है, छाते का यूज़ बहुत कम करते हैं हम लोग, या तो बहुत ज़्यादा धूप होती है तब करते हैं, नहीं तो बारिश होती है तब करते हैं, बस ये दो टाइम पे ही छाते का यूज़ होता है। और उसके बाद तो छाता जो है ऐसे ही रखा रहता है घर में। अच्छा बहुत बार क्या होता है, जो इसका बैंड होता है फ्रेंड्स, वो ख़राब हो जाता है। बैंड ख़राब हो जाएगा, फिर हम हम छाते को इसी तरीके से रख देते हैं बिना मोड़े, जिसकी वजह से क्या होता है, छाता जो है ऐसे पड़े पड़े ख़राब होने लगता है। साथ ही में इसकी जो तिल्लियाँ हैं वो भी टूटने लगती हैं, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। छाते जो है बहुत ही महंगे आते हैं, तो इसको सेफ रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज वही टिप्स आपके साथ हम शेयर करेंगे कि किस तरीके से आप छाते को अच्छे से रख सकते हैं। देखिए, अगर इसका बैंड टूट गया है तो आप इस तरीके से छाते को अच्छे से फोल्ड कर लीजिए। फोल्ड करने के बाद से आप इस तरह से इसमें जो रबड़ बैंड होती है उसको आप लगा लीजिए। इसकी वजह से आपका जो छाता है वो बहुत ही सही रहेगा। देखिए, इस तरह से रहेगा और कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आएगी। एक तो ये फोल्ड रहेगा और दूसरी चीज़ आती है अब इसको अच्छे से रखने की कि हम इसको ठीक से रखें कैसे। तो देखिए, बहुत लोगों के पास तो छाते के जो है कवर होते हैं, लेकिन अगर आपके पास कवर नहीं है तो यहाँ पे आप क्या कीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे आप कोई भी एक पुराना या फिर नया जैसा भी आपको ठीक लगे एक मोजा ले लीजिएगा और उसके बाद से इसमें इस तरीके से छाते को अंदर डाल करके रख दीजिएगा। इससे आप देखेंगे कि छाता जो है बिल्कुल ही सही रहेगा और नीचे एक रबड़ बैंड लगा लीजिएगा। और अब जब आप अगले सीजन में इसको निकालेंगे तो ये एकदम ही ठीक रहेगा, ना ख़राब होगा, ना टूटेगा, ना फूटेगा, कुछ नहीं होगा। बहुत अच्छे से आपका जो छाता है वो अच्छे से सही रहेगा। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स ये टिप्स भी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऐसी ही अच्छी अच्छी kitchen tips, other usefulltips हमेशा देखते रहने के लिए। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। ऐसी और भी बहुत सारी वीडियोस चैनल पे पहले से अवेलेबल है, प्लीज़ एक बार जाकर के ज़रूर देखें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.